मोतिहारी के ज्ञान बाबू चौक के पास चोरों ने स्कॉर्पियो गाड़ी से 13 लाख रुपए लूट लिए। बताया जा रहा है कि पीड़ित व्यवसायी ने स्टेट बैंक से पैसे निकालकर अपने स्कॉर्पियो में रख दिया, जिसके बाद घात लगाए चोरों ने गाड़ी से पैसे से भरे बैग को लेकर फरार हो गए। वहीं घटना की सूचना मिलते ही पुलिस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर मामले की छानबीन कर रही है। और इस पर एक बार फिर से हम आपको एक बार फिर से आपको बता दें कि मोतिहारी में ये वारदात सामने आई जहां पर चोरों ने 13 लाख रुपए लूट लिए हैं। स्कॉर्पियो से पैसे लेकर चोर जो हैं फरार हो गए हैं। पीड़ित के मुताबिक बैग को उसने अपनी गाड़ी में रखा था, लेकिन घात लगाए चोरों ने इसी दौरान पैसे लेकर मौके से फरार हो गए। फिलहाल पुलिस जो है सीसीटीवी के आधार पर इस पूरे मामले की छानबीन कर रही है। और इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ मोतिहारी से हमारे संवाददाता धनंजय जुड़ चुके हैं। धनंजय, दिन दहाड़े इतनी बड़ी चोरी हो गई है, लाखों रुपए लेकर चोर निकल फरार हो गए और पुलिस फिलहाल अभी क्या कुछ कह रही है वहां पर, क्योंकि जहां तक खबरों के हिसाब से हमें पता चला है कि सीसीटीवी के आधार पर अभी छानबीन चल रही है। क्या कुछ सफलता हाथ लगी है अभी तक धनंजय?
जी, अभी तक पुलिस की जो कार्रवाई है उस कार्रवाई में अभी तक वही रिजल्ट है, ढाक के तीन पात की तरह। पुलिस हाथ पांव मार रही है, लेकिन फिलहाल अभी सीसीटीवी फुटेज के आधार पर अभी चोरों को गिरफ्तार नहीं कर पाई है। जी।
जी धनंजय, लेकिन इतनी बड़ी चोरी हो गई है, वो भी अगर हम तस्वीरों में साफ देखें तो ये बिल्कुल सिटी का एरिया लग रहा है जहां पर भीड़ भाड़ वाला इलाका है, लेकिन दिन दहाड़े यहां से इतनी बड़ी चोरी हो जाना, पुलिस ने क्या कुछ कहा है इस पर अब तक?
पुलिस तो एक दूसरे पर अपना ठिकरा फोड़ने पर लगी हुई है। बहरहाल देखा जाए तो सीसीटीवी का जो फुटेज है वो फुटेज और इतने व्यस्त जो मार्केट है उस मार्केट में दिन दहाड़े फिल्मी स्टाइल में चोरी होना आम जनता से लेकर और पुलिस विभाग तक यह परेशानी का सबब बना हुआ है।
जी
फिलहाल जो है चोर पुलिस गिरफ्त से बाहर है। जी।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका धनंजय। तो एक बार फिर से हम आपको बता दें कि मोतिहारी में ये घटना घटी है जहां पर चोरों ने 13 लाख रुपए लूट लिए हैं, जहां पर पुलिस ने भी अब तक कुछ नहीं कहा है और कहीं ना कहीं अब पुलिस की कार्यशैली पर सवालिया निशान भी खड़े हो रहे हैं।